नमस्कार और स्वागत है आप सभी का। आज हम धर्म, संप्रदाय और सांप्रदायिकता के बारे में थोड़ी सी पढ़ेंगे। तो धर्म से शुरुआत करें तो धर्म को लेकर संस्कृत में कहा गया है कि शास्त्र विहितम यत्र यत् कर्म क्रियते स धर्म इति विधीयते, यानी कि शास्त्रों के अनुसार जो कार्य किया जाता है वो धर्म कहलाता है। और वास्तविक रूप में देखा जाए तो धर्म एक ऐसी विश्वास प्रणाली है जिसमें लोग अपने व्यक्तिगत विश्वासों के एक अंग के रूप में उसका पालन करते हैं, धर्म कहलाता है। जबकि अगर हम संप्रदाय की बात करें तो धर्म के अंतर्गत संप्रदाय आता है और ये बहुत प्रकार के होते हैं, हो सकते हैं। तो संप्रदाय की परिभाषा कुछ ऐसी है कि एक ही धर्म की अलग अलग परंपरा या विचारधारा को मानने वाले लोगों के समुदाय को संप्रदाय कहते हैं और इसमें गुरु शिष्य परंपरा होती है संप्रदाय में, जो कि गुरु के द्वारा प्रतिपादित परंपरा को मानते हैं। और जितने जो धर्म हैं प्रचलन में, लगभग उन धर्मों में समुदाय मौजूद ही होते हैं, संप्रदाय मौजूद ही होते हैं। तो अगर हम हिंदू धर्म की बात करें तो हिंदू धर्म में शैव, वैष्णव, शाक्त मत या संप्रदाय पाए जाते हैं। और मुस्लिम धर्म की बात करें तो शिया सुन्नी संप्रदाय पाए जाते हैं। और जैन धर्म की बात करें तो जैन धर्म में श्वेतांबर, दिगंबर ये संप्रदाय मौजूद हैं। बौद्ध धर्म की बात करें तो हीनयान, महायान, थेरवाद और इस प्रकार के संप्रदाय मौजूद हैं। और ईसाई की बात करें तो रोमन कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट समुदाय ये सब मौजूद हैं। तो ये हो गया समुदाय की बात, यानी कि संप्रदाय की बात। अब हम बात करते हैं सांप्रदायिकता की। तो ये थोड़ी सी संकीर्ण विचारधारा वाला सिस्टम हो जाता है इसमें। तो सांप्रदायिकता कुछ ऐसा है कि ये धर्म पर आधारित सामाजिक और राजनीतिक पहचान की विचारधारा का नाम सांप्रदायिकता है। और बिल्कुल छोटे शब्द में कहें तो धर्म का राजनीतिक व्यापार सांप्रदायिक सांप्रदायिकता कहलाता है। और अगर हम कुछ और ढंग से बात करें सांप्रदायिकता का, तो सांप्रदायिकता जो है ये एक प्रकार का विचारधारा होता है जिसके अनुसार कोई भी समाज, यानी कोई समाज बहुत सारी हितों से युक्त विभिन्न धार्मिक समुदायों या संप्रदायों में विभक्त विभक्त हो जाता है। इसके अलावा सांप्रदायिकता का तात्पर्य ऐसी मनोवृत्ति मनोवृत्ति से होता है जो कि धर्म और संप्रदाय के नाम पर पूरे समाज और राष्ट्र के व्यापक हितों के विरुद्ध सिर्फ अपने व्यक्तिगत धर्म को प्रोत्साहित करने और उन्हें संरक्षण देने की भावना को महत्व देता है, सांप्रदायिकता कहलाता है। साथ ही साथ एक समुदाय या धर्म के लोगों के द्वारा दूसरे समुदाय या धर्म के विरुद्ध किए गए शत्रु भाव को भी सांप्रदायिकता के रूप में अभिव्यक्त किया जा सकता है। अब हम बात करें कि सांप्रदायिकता फैलने का क्या वजह है, तो कुछ तीन चार मोटे मोटे कारण हैं। जैसे पहला है कि राजनीतिक कारण, दूसरा है आर्थिक कारण, तीसरा है प्रशासनिक कारण और चौथा है मीडिया संबंधी कारण। राजनीतिक कारण की अगर हम बात करें तो हम देखेंगे कि बहुत सारे जो राजनीतिक पार्टियाँ हैं, वो अपने राजनीतिक लाभों की पूर्ति के लिए सांप्रदायिकता का सहारा ले लेती हैं। साथ ही साथ एक प्रक्रिया के रूप में ये जो राजनीतिक, राजनीति का संप्रदाय, सांप्रदायिकीकरण हमारे देश भारत में सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने में कारगर रहा है। आर्थिक कारण की बात करें कि भाई आर्थिक वजह से क्यों सांप्रदायिकता बढ़ता है तो उसका वजह ये है कि जो विकास का असमान स्तर है, साथ ही साथ वर्ग विभाजन और गरीबी, बेरोज़गारी, इन सब की वजह से लोगों में असुरक्षा का भाव उत्पन्न होता है। और जब आर्थिक असुरक्षा का भाव उत्पन्न होता है लोगों में तो ऐसे लोग सरकार पर से विश्वास इनका उठ जाता है। और इसके बाद क्या होता है कि ये लोग अपनी ज़रूरत या हितों को पूरा करने के लिए कि जो और राजनीतिक दल हैं जो कि जातिवाद या ऐसी कुछ सिस्टम पर चलते हैं, उनकी ओर इनका झुकाव हो जाता है और सांप्रदायिकता का विकास होता है इस तरह से। और प्रशासनिक कारण की बात करें तो इसमें इसका मुख्य वजह ये है कि जब खासकर पुलिस और अन्य प्रशासनिक इकाइयों के बीच जब समन्वय की कमी होती है तो सांप्रदायिकता को थोड़ी सी मतलब कि पुलिस व्यवस्था और जितने भी अन्य प्रशासनिक इकाई हैं, इनके में मध्य जब समन्वय नहीं बन पाता तो सांप्रदायिक के विकास, सांप्रदायिक सांप्रदायिकता के विकास थोड़ी बहुत इससे बढ़ भी जाती है और कभी कभी इसकी वजह से हिंसा भी हो जाता है। तो ये प्रशासनिक कारण हो गया। और मीडिया संबंधी कारण की बात करें तो यह कि मीडिया अक्सर क्या है ना, किसी छोटे भी बात को इतना और छोटे बात और टीआरपी की वजह से बिल्कुल छोटी सी बात को ऐसा बढ़ा चढ़ा के बताते हैं कि मतलब लोग का मन थोड़ी सी वो हो जाता है कि यार क्या हो गया। जैसे उदाहरण के लिए आपको बताऊँ कि हाल ही फ़िलहाल में भी जो कोरोना काल में वो जो जामा मस्जिद का मामला हुआ, हालाँकि मामला कुछ नहीं था, लेकिन जिस तरह से मीडिया वालों ने इसको प्रचारित किया तो एक वर्ग विशेष समुदाय के प्रति दूसरे वर्ग के लोगों में थोड़ी सी नफ़रत की भावना आ गई। तो ये सांप्रदायिकता के विकास में मीडिया का बहुत ज़्यादा योगदान है। और कभी कभी ये होता है कि सोशल मीडिया की वजह से ही बहुत सारी चीज़ गलत गलत हो जाती है साबित, फिर बाद में पता चलता है कि जो सोशल मीडिया हमको जानकारी दे रही थी वो गलत था। तो ये भी एक सांप्रदायिकता के विकास में एक कारण है, मीडिया संबंधी कारण। और अगर हम बात करें कि हमारे देश में सांप्रदायिकता संबंधित कुछ घटनाओं की अगर हम बात कर लें तो उसमें पहला है तो भाई हमारे देश का जो विभाजन ही हुआ सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, वो सांप्रदायिकता के आधार पर हुआ। दूसरा, उन्नीस सौ चौरासी का जो सिख विरोधी दंगा हुआ था वो भी सांप्रदायिक, सांप्रदायिकता से घटना संबंधित घटना था। साथ ही साथ उन्नीस सौ उन्यासी यानी कि वन नाइन एट नाइन, उन्नीस सौ यानी उन्नीस सौ नवासी, सॉरी, उन्नीस सौ नवासी में कश्मीर घाटी से कश्मीरी पंडितों का निष्कासन और उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद विवाद, साथ ही साथ वर्ष 2002 में गुजरात में दंगे और 2013 में मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में जो दंगा हुआ, वो सब सांप्रदायिकता का एक उदाहरण है। तो ये था धर्म, संप्रदाय और सांप्रदायिकता की थोड़ी सी जानकारी। तो ध्यान दीजिएगा कि धर्म और संप्रदाय, धर्म व्यापक विचारधारा है, जबकि धर्म के अंतर्गत संप्रदाय आता है और जब संप्रदायों में राजनैतिक राजनैतिक प्रवृत्ति असमान हो जाती है, यानी कि कोई भी संप्रदाय दूसरे संप्रदाय के प्रति विद्वेष की भावना रखे तो सांप्रदायिकता का यहाँ पे विकास होता है। नमस्कार।